द्विघाती बहुपद के मान व शून्यक। चलिए हम एक बहुपद ले लेते हैं। P of x बराबर x का वर्ग ऋण छः एक्स धन नौ। इस बहुपद में हम x के विभिन्न मान रखकर यह देखेंगे कि बहुपद के मान और शून्यक में क्या अंतर है। तो सबसे पहले हम x बराबर एक रखते हैं। इस बहुपद में हम रखेंगे x बराबर एक, तो हमें p of one इसका मान कितना प्राप्त होगा देख लें। X बराबर एक तो ये हो गया एक का वर्ग ऋण छः गुणित एक धन नौ। इसे हल करने पर एक का वर्ग एक ऋण छः धन नौ, यानी कि हमें इसका मान प्राप्त होगा चार। तो हमने देखा कि p of one हमें कितना मिल रहा है, चार। इसे हम कहेंगे कि x बराबर एक के लिए बहुपद का मान चार है। इसी प्रकार अब हम देखते हैं x बराबर ऋण एक रखकर बहुपद p of x में यदि हम x का मान ऋण एक रखें तो p of minus one बराबर हमें क्या मिलेगा, ऋण एक का वर्ग ऋण छः गुणित ऋण एक धन नौ, जिसे हल करने पर हमें मिलेगा ऋण एक का वर्ग एक ऋण और इस ऋण का गुणा होगा तो हमें यहाँ पर मिलेगा धन चिन्ह छः कम छः धन नौ, यानी कि हमें यह मान प्राप्त होगा सोलह। इस प्रकार p of minus one हमें मिला सोलह। चलिए आगे देखते हैं। हमें प्राप्त हुआ था p of minus one बराबर सोलह। तब हम क्या कहेंगे कि x बराबर ऋण एक के लिए बहुपद का मान है, मान सोलह है। चलिए एक और मान लेते हैं। हम x बराबर दो रखकर देखते हैं। X बराबर दो रखने पर p of to हमें कितना प्राप्त होगा, दो का वर्ग ऋण छः गुणित दो धन नौ। इसे हल करने पर चार ऋण छः दूनी बारह धन नौ, जिसे हल करने पर हमें मिलेगा एक। तो हमें मिला p of to का मान एक। तो हम कहेंगे कि x बराबर दो के लिए बहुपद का मान एक है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए एक और परिस्थिति पर विचार कर लेते हैं। हम देख लेते हैं कि x बराबर तीन रखने पर क्या होता है। X बराबर तीन रखने पर यदि हम x बराबर तीन रखते हैं तो p of three ये हमें कितना मिलेगा? तीन का वर्ग ऋण छः गुणित तीन धन नौ। हल करने पर तीन का वर्ग नौ, छः तिया अट्ठारह धन नौ। तो हम देख सकते हैं कि इसका मान हमें कितना मिल रहा है? शून्य। तो यहाँ पर x बराबर तीन रखने पर हमें p of three जो मिला है उसका मान शून्य मिला है। ऐसी स्थिति में जब हमें x के किसी मान के लिए बहुपद का मान शून्य प्राप्त होता है, x के उस मान को यानी कि x बराबर तीन को हम बहुपद का शून्यक कहेंगे, यानी कि x बराबर तीन दिए गए बहुपद का शून्यक है। इस प्रकार हमने देखा कि यदि किसी बहुपद में हम चर का मान रखते हैं और उस चर के मान से यदि हमें बहुपद का मान शून्य प्राप्त हो जाता है तो वही बहुपद का मान जो है वो उस बहुपद के लिए शून्य कहलाता है।
उदाहरण तेईस, बहुपद x की घात दो ऋण तीन एक्स ऋण चार का शून्यक ज्ञात कीजिए। हल माना px बराबर बहुपद है हमारा x की घात दो ऋण तीन एक्स ऋण चार। इसको हमने px बहुपद के रूप में मान लिया है। यहाँ हमें x का ऐसा मान ज्ञात करना है जिसके लिए बहुपद का मान शून्य हो। अब देखिए, यदि हम x का मान एक रखते हैं बहुपद px में, तब बहुपद p एक p एक बराबर।
अब यहाँ देखिए, जब हम बहुपद px बराबर x की घात दो ऋण तीन एक्स ऋण चार लिए हैं और बहुपद px में p का मान एक रख रहे हैं तो हम x के स्थान पर एक रखेंगे, एक की घात दो ऋण तीन एक ऋण चार बराबर एक का घात दो बराबर एक गुणित एक बराबर एक ऋण तीन एकम तीन ऋण चार बराबर एक ऋण ऋण तीन ऋण चार ऋण सात बराबर ऋण छः। अब p यदि हमने x का मान एक रखा बहुपद px में तो हमें इसका मान मिल रहा है ऋण छः, जो कि शून्य के बराबर नहीं है। तब हम x का दूसरा मान लेंगे, यदि x बराबर, यदि x बराबर हम लेते हैं ऋण एक, तब देखते हैं px में मान क्या आता है। तब px में हम x के स्थान पर ऋण एक लिख रहे हैं, बराबर हम x के स्थान पर अब लिखेंगे ऋण एक की घात दो ऋण तीन और फिर x के स्थान पर ऋण एक ऋण चार बराबर ऋण एक का घात दो, हम्म, इसका मान आएगा ऋण एक गुणित ऋण एक बराबर एक और ऋण गुणित ऋण धन तीन ऋण चार। अब एक और चार तीन का योग करेंगे तो चार ऋण चार बराबर शून्य। यहाँ x p में x का मान ऋण एक रखने पर हमें शून्य प्राप्त हो रहा है और x का मान ऋण एक रखने पर बहुपद का मान शून्य हो जाता है, अर्थात ऋण एक इस बहुपद इस बहुपद का शून्यक है, इस बहुपद का शून्यक है। तो हमने जब x का मान ऋण एक रखा तब बहुपद का मान शून्य हो गया। तब हम ये कह सकते हैं कि ऋण एक दिए गए बहुपद का शून्यक है। तो यह इस प्रश्न का हल होगा।
उदाहरण 23 में हमने देखा कि x बराबर ऋण एक रखने पर बहुपद का मान शून्य हो जाता है, अर्थात ऋण एक इस बहुपद का शून्यक है। क्या और भी कुछ मान संभव है जिसके लिए बहुपद शून्य हो? यह जानने के लिए हमें x के और भी मान रखने होंगे, लेकिन यदि बहुपद के गुणनखंडों का उपयोग करें तो हम बहुपद के सभी शून्यक सरलता से ज्ञात कर सकते हैं।
बहुपद x वर्ग ऋण तीन एक्स ऋण चार के गुणनखंड ज्ञात करेंगे। X वर्ग ऋण तीन एक्स ऋण चार बराबर x वर्ग ऋण चार एक्स धन x ऋण चार। हल करने पर हमें मिलेगा कोष्टक में x वर्ग ऋण चार एक्स धन एक उभयनिष्ठ ले ले तो कोष्टक में रहेगा x ऋण चार बराबर x गुणित कोष्टक में x ऋण चार धन एक कोष्टक में x ऋण चार, जिसे हल करने पर प्राप्त होगा कोष्टक में x ऋण चार गुणित x धन एक। इस बहुपद का शून्यक x का वह मान होगा जिसके लिए बहुपद शून्य हो जाए, अर्थात x का वर्ग ऋण तीन एक्स ऋण चार बराबर शून्य। या हम कह सकते हैं कोष्टक में x ऋण चार गुणित कोष्टक में x धन एक बराबर शून्य। या हम इसे लिख सकते हैं कोष्टक में x ऋण चार बराबर शून्य या कोष्टक में x धन एक बराबर शून्य। X ऋण चार बराबर शून्य या x धन एक बराबर शून्य। हल करने पर मिलेगा x बराबर चार या x बराबर ऋण एक। यहाँ हम देख सकते हैं कि x के दो मानों ऋण एक व चार के लिए बहुपद का मान शून्य है, अतः ऋण एक व चार इस बहुपद के शून्यक हैं। उदाहरण तेईस में ऋण एक व चार दिए गए बहुपद के शून्यक हैं, जबकि x ऋण चार व x धन एक बहुपद के गुणनखंड हैं। आपने देखा कि बहुपद के गुणनखंडों को शून्य के बराबर रखने पर बहुपद के शून्यक प्राप्त हो गए, यानी गुणनखंड मालूम हो तो शून्यक प्राप्त कर सकते हैं। क्या शून्यक मालूम होने पर गुणनखंड जान सकेंगे? करके देखें। पहला, x वर्ग ऋण नौ के गुणनखंड व शून्यक ज्ञात कीजिए। दूसरा, किसी बहुपद के शून्यक चार व ऋण एक है, गुणनखंड क्या होंगे?